मत करो यार हार्दिक पांडिया की हूटिंग पर रोहिश शर्मा की दिखी नाराजगी वीडियो देखकर पसीज जाएगा दिल आप दीख रही है दखबरदार न्यूस ये न्यूस चैनल नहीं आपकी आवाज है आवाज ऐसी जिसे ना कोई दबा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार मुम्मा इंडियन्स के कप्तान हार्दिक पांडिया की फैंस ने चम कर केटिरी की रोहिश शर्मा को वान खेड़े स्टेडियम पर दर्शकों का ये व्यवहार रास नहीं आया शर्मा ने दर्शकों से गुजारिश कर दी कि हार्दिक पांडिया की हुटिंग करना बंद करें मुम्मा इंडियन्स को अपने होम ग्राउंड पर राजस्तान रॉयल्स के हाथ उच्छे विगिट की शिकस्त जिरनी पड़ी हर्दिक पांडिया गैंद और बले दोनों से कमाल नहीं कर सके हर्दिक पांडिया का समय अच्छा नहीं चल रहा है मुम्मा इंडियन्स का कप्तान बनने के बाद हर्दिक पांडिया फैंस के कुस्से का शिकार बनते आ रहे है वो भी जहां जा रहे हैं वहाँ उनकी हूटिंग हो रही है मॉंबा इंडियन्स की टीम सुवार को अपने होम ग्राउंड वांखेड़े स्टेडियम पर राजस्तान रोल्स के खिलाब मैच खेलने उतरी थी मॉंबा इंडियन्स की टीम मौझूदा सीजन में अपना पहला मैच होंग ग्राउंड पर खेल रही थी मगर यहां भी हार्दिक पांडिया दर्शकों की कुछ सिकाश शिकार होने से नहीं बचे वन खेले स्टेडियम पर दर्शकों ने मॉंबा इंडियन्स की कप्तान की जम कर होटिंग की मॉंबा इंडियन्स के पूर्व कप्तान रोविश शर्मा इस होटिंग से खासे नाराज दिखे और उनने दर्शकों को होटिंग करने से रोका रोविष्शरमा डीब पर फीड्निंग कर रहे थे, तब उन्होंने इशारे से दरशकों को सांथ रहने के लिए कहा और हार्दिक पांडिया की हुटिंग बंद करने की गज़ािश थी इस से पहले टॉस्ट के समय भी हार्दिक पांडिया की जम कर हुटिंग हुई थी तब प्रसारण करता संजय मांजेटकर ने दर्शकों से कहा था कि व्यवाहार सही रखे बेराल रोष शर्मा ने संजय मांजेटकर की तरह सीधे तो दर्शकों को कुछ नहीं कहा लेकिन हिटमैन ने इशारा करके दर्शकों को उटिंग बंद करने के लिए जरूर कहा रोष शर्मा की दर्शकों से अप्रील कर ये वीडियोस तोशल मीरिया पर जब कर वाइरल हो रहा है मुंबई इंडियन्स की शर्मनाखा हार्दिक पांडिया के साथ साथ मुंबई इंडियन्स का समय भी अच्छा नहीं चल रहा है मुंबई इंडियन्स को सोंबार को टूनामेंट में लगाता तीसरी शिकस्त छेलनी पड़ी हादिक पांडिया के नेत्रत्वाली मुंबई इंडियन्स को राजस्तान रोल्स के हातों छे विकिट की पराजेज हिलनी पड़ी इस शर्मनाख शिकस्त के साथ मुंबई इंडियन्स की टीम IPL 2024 की पॉइंट स्टेवल पर आफ़ी स्थान पर है मुंबई को अब अगले मैच से पहले 6 दिन का प्रेक मिला है हादिक पांडिया और टीम प्रवंदन की कोशिश अगले मैच में पहली जीत दर्ज करनी की होगी मुंबई अपना अगला मैच साथ अप्रेको दिल्ली के वानखेड स्टेडियम पर खेलेगा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शियर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला, वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं